आप देख रहे हैं Alpha Defense, Alpha Defense Hindi में आपका स्वागत है।
आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंडियन आर्मी के लिए बनाए जाने वाले लाइट टैंक को लेकर। इस टैंक को लेकर इनिशियली माना जा रहा था कि पहला प्रोटोटाइप इस साल के अंत तक रोल आउट कर दिया जाएगा, लेकिन इस टैंक के लिए इंजन जो जर्मनी से आना था उसमें डिले होने के चांसेस थे और इसी वजह से इस इंजन को बदलकर अमेरिकन कमिंस इंजन का प्रयोग किया जाएगा। आप सभी को याद होगा कुछ समय पहले हम लोगों ने आपको बताया था कि Indian army तीन सौ पचास यूनिट लाइट टैंक अक्वायर करेगी और इस लाइट टैंक को लेकर डी आर डी ओ और एल एंड टी मिलकर काम कर रहे हैं। काफी हद तक ये जो टैंक बनाया जा रहा है इसमें Tata Kestrel वाला मॉडल या कहें एटैक्स वाले मॉडल का प्रयोग किया जा रहा है, जहां पर डिजाइन डी आर डी ओ की है और एक प्राइवेट पार्टनर इन सिस्टम्स को भारत में बना रहा है। देखिए, प्रोटोटाइप डेवलपमेंट के लिए जब भी कंपोनेंट्स बाहर से मंगाए जाते हैं तो ये कंपोनेंट काफी कम नंबर में ऑर्डर किए जाते हैं और इसी वजह से इनकी डिलीवरी में कई बार डिले होती है। इसके अलावा जब आप एक बार कमिट कर लेते हैं किसी भी प्रोटोटाइप के कंपोनेंट के लिए तो मेकर को ये चीज़ समझ में आ जाती है कि आप उनके ऊपर डिपेंडेंट हैं और आपके पूरे प्रोजेक्ट की टाइमलाइन काफ़ी हद तक उनके कंपोनेंट के ऊपर डिपेंडेंट है। अब इस तरीके की अपॉर्चुनिटीज कई तरीके के नेगोशिएशंस में यूज की जाती है और कई बार कोशिश की जाती है कि इन कंपोनेंट्स के बदले में आपके जो और प्रोजेक्ट्स पेंडिंग हैं उसके ऊपर अप्रूवल मिल जाए। देखिए, मेकर्स को यहाँ पर कोई भी इंसेंटिव नहीं है और वो ये चीज़ जानते हैं कि आने वाले समय में जब ये टैंक्स भारत प्रोड्यूस करेगा तो वो अपना खुद का इंजन यूज करेगा और यहाँ पर केवल प्रोटोटाइप डेवलपमेंट के लिए कुछ मात्रा में इन इंजन को इंपोर्ट किया जा रहा है। ऐसे में मेकर्स के लिए यहाँ पर बहुत बड़ा इंसेंटिव नहीं है और वो ये चीज़ समझते हैं। यही कारण है कि जब एल आर यूज बाहर से इंपोर्ट किए जाते हैं तो उसमें कई बार डिले होती है, चीज़ें अटकती हैं और आप मेकर्स की पहली प्रायोरिटी नहीं होते हैं। इसी वजह से कई बार देखा गया है कि जब भी कोई नया सिस्टम बनाया जाता है तब कोशिश की जाती है कि कुछ मात्रा में विदेशी सिस्टम को इंपोर्ट कर लिया जाए और उनके कंपोनेंट्स को देश में बनाया जाए। साथ ही इन कंपोनेंट्स के साथ में आप कई बार स्पेयर पार्ट्स भी लेते हैं और प्रोटोटाइप्स को कंसिडर करते हुए ये स्पेयर पार्ट्स पहले से और ज़्यादा मात्रा में खरीद लिए जाते हैं। एनीवेज, अब जोरावर के केस में जर्मन इंजन की जगह पर अमेरिकन इंजन यूज किया जाएगा और ये चीज़ हम सभी जानते हैं कि कमिंस के साथ में टाटा काफ़ी पहले से काम कर रहा है, इनकी पार्टनरशिप काफ़ी डीप है और नेचुरली प्रोटोटाइप्स के लिए इसका एडवांटेज भारत को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है मॉडिफिकेशन और टाइमलाइन। एम टी यू से कमिंस शिफ्ट करना वैसे तो कंपैरेटिवली आसान प्रोसेस होगा, लेकिन जो प्रोटोटाइप ऑलरेडी बन चुके हैं तो इनके हल में थोड़ा चेंज किया जाएगा ताकि ये नए इंजन को हाउस कर सके। नेचुरली इस चेंज के चलते समय और लगेगा और जो टाइमलाइन इनिशियली प्लान की गई थी यानी कि ईयर एंड, उसमें बदलाव आएगा। वैसे हल मॉडिफिकेशन में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा और इसी वजह से माना जा रहा है कि लगभग दो से तीन महीने की डिले हो सकती है, क्योंकि चेंज के बाद में हल दोबारा टेस्ट किया जाएगा और इस चेंज और टेस्टिंग के प्रोसेस में थोड़ा समय लगेगा।
वैसे हम लोग यहाँ पर जिस टैंक के बारे में बात कर रहे हैं वो डी आर डी ओ का टैंक है और इस टैंक के प्रोटोटाइप को डी आर डी ओ के साथ में मिलकर एल एंड टी बना रहा है। इस टैंक प्रोजेक्ट को नाम दिया गया है जोरावर, लेकिन जोरावर इकलौता टैंक नहीं है। इंडियन आर्मी की लाइट टैंक रिक्वायरमेंट को एड्रेस करने के लिए कल्याणी और एल एंड टी अपने इंडिविजुअल लेवल पर भी कॉम्पीट कर रहे हैं। जहां एल एंड टी अपने टैंक को साउथ कोरिया के साथ में मिलकर बनाएगी, वहीं पर कल्याणी इसराइल के साथ में मिलकर अपना टैंक ऑफर करेगी और ये तीनों टैंक भारतीय थल सेना के रिक्वायरमेंट के लिए कॉम्पीट करेंगे। वैसे अभी तक ये क्लैरिटी नहीं मिली है कि टाटा किसके साथ में मिलकर अपना टैंक ऑफर करने वाला है और मोस्ट लाइकली ये क्लैरिटी ईयर एंड तक मिल जाएगी। वैसे लाइट टैंक रिक्वायरमेंट केवल यहीं तक सीमित नहीं रहेगी। आप सभी को पता होगा कि भारतीय थल सेना के पास में दो हज़ार से ज्यादा टी सेवेंटी टू टैंक्स हैं और ये टैंक्स पुराने हो रहे हैं। लाइट टैंक की टरेट का प्रयोग करते हुए इन टैंक्स को भी अपग्रेड किया जा सकेगा और जो टेक्नोलॉजी लाइट टैंक के दौरान मास्टर की जाएगी वो भारत के फ्यूचर टैंक यानी कि F R C V में भी यूज की जाएगी। भारतीय थल सेना के लाइट टैंक में जो सबसे ज्यादा यूनिक फीचर होगा वो होगी इसकी एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी। साथ ही इन टैंक्स के साथ में अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स को भी इंटीग्रेट किया जाएगा, यानी कि ये लॉइटरिंग म्यूनिशन और सर्वेलेंस ड्रोन्स को लॉन्च और ऑपरेट करने में सक्षम होंगे। इसी के साथ आज के इस वीडियो में रखते हैं केवल इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए Alpha Defense. जय हिंद।